नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों इस समय हम हैं Indian Airforce की ऑफिशियल वेबसाइट पर और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Indian Airforce में निकली भर्ती के बारे में। तो जी हाँ दोस्तों, ग्रुप एक्स में Indian Airforce में भर्ती निकल चुकी है। तो आज की इस वीडियो में हम इस भर्ती से रिलेटेड पूरी जानकारी आपको देने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है दोस्तों। Indian Airforce में जॉब करने का आपका मौका मिल चुका है दोस्तों। तो ये भर्ती कब से कब तक है, इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होगी, इसकी हाइट क्या होगी, इसके लिए आपको क्या-क्या करना होगा, पूरी जानकारी हम इस वीडियो में आपको देने वाले हैं। तो दोस्तों जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसको मैंने डाउनलोड करके रखा हुआ है, मैं आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी दिखाऊंगा। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टेड है दोस्तों, वीडियो को छोड़कर कहीं मत जाइएगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लेना और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो ये है दोस्तों वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको देखने से लग रहा है दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हैं भारतीय वायुसेना Indian Airforce. लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, आपको मेरे चैनल पर कल वीडियो देखने को नहीं मिली होगी। वो क्यों नहीं मिली? क्योंकि दोस्तों मैं केवल अपने चैनल पर वही वीडियोस डालता हूँ जो कि ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड हो जाती हैं। आपको पता है मेरा जॉब से रिलेटेड चैनल है, अब जॉब डेली तो निकलती नहीं है, तो जब जॉब निकलती है मैं केवल तभी वीडियो डालता हूँ, फालतू की वीडियो में नहीं डालता और ना ही कभी फेक वीडियो में डालता हूँ। ठीक है, तो चलिए अभी इस भर्ती के बारे में बात कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, Indian Airforce invites unmarried male candidates for appearing in recruitment rally from तेईस सितंबर 2020 टू 4 अक्टूबर 2020। ठीक है, join as an airman group X technical trade. ठीक है, तो ये जो भर्ती है दोस्तों वो 23 सितंबर 2020 से 4 अक्टूबर 2020 के बीच में चलनी है एज ए एयरमैन। तो एयरमैन बोलते हैं दोस्तों Airforce में एक सिपाही के लिए। तो ये सिपाही की दोस्तों मतलब एयरमैन की भर्ती निकली हुई है Airforce में, बहुत अच्छी भर्ती है। और सबसे ज़रूरी बात मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो भर्ती है वो डायरेक्ट भर्ती है दोस्तों। इसके केवल आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए 2 दिन मिलेंगे। ठीक है, उन 2 दिनों में आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना है। उसके बाद में आपके लिए 23 सितंबर से 4 अक्टूबर तक आपकी जो है वो भर्ती होनी है। तो दोस्तों हम आपको पूरी जानकारी दे देते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है, आपको दिख रहा होगा। मैं आपको यहाँ पे जूम करके भी दिखा देता हूँ दोस्तों। यहाँ पे बिल्कुल साफ-साफ दोस्तों लिखा हुआ है यहाँ पे, Indian Airforce offers opportunities for unmarried male Indian and Nepali citizen. ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों ये जो वैकेंसीज हैं वो इंडिया और नेपाली सिटीजन के लिए हैं। ठीक है, और ये जो दोस्तों भर्ती है इसके लिए आपकी जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे वो 8 सितंबर 2020 से 10 सितंबर 2020, मतलब केवल 2 दिन मिलेंगे आपके लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने के लिए। तो 2 दिन के अंदर आपके लिए रजिस्ट्रेशन करना है, 8 सितंबर 2020 से 10 सितंबर 2020 तक। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों आपके लिए इस भर्ती में शामिल होने के लिए आपका जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो आपको टेंथ ट्वेल्थ पास होना चाहिए। मतलब अगर आप ट्वेल्थ पास हैं तो आप इस भर्ती में सेलेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों नोट में आप देख सकते हैं the recruitment test is not for selection as commissioned officer, pilots and navigators. यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये जो रिक्रूटमेंट टेस्ट है ये किसी ऑफिसर लेवल के लिए नहीं है, ना कि पायलट के लिए है, ठीक है। ये है जो टेस्ट वो आपका एयरमैन के लिए होगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं तेईस सितंबर 2020 से 26 सितंबर 2020 के बीच में आपका जो है वो ये फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा। उसके बाद में 27 सितंबर को रिजर्व डे है, यहाँ पर कुछ नहीं होगा। उसके बाद में 28 सितंबर से 1 अक्टूबर तक आपका फिर से फिजिकल टेस्ट होगा और 2 अक्टूबर के लिए रिजर्व डे और 3 अक्टूबर के लिए आपका physical fitness test, written test और aptitude test one and aptitude test two हो जाएगा, ठीक है। तो अभी मैं आपके लिए इस भर्ती के बारे में डिटेल में बताऊंगा, ये जो पोस्ट है इनके बारे में मैं आपके लिए डिटेल में बताऊंगा। तो अभी चलते हैं दोस्तों हम आपके लिए डेट ऑफ बर्थ ब्लॉक पे। तो अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ 17 जनवरी 2000 से 30 दिसंबर 2003 के बीच में है तो आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है for group, for group X trades except educational instructor trades, passed intermediate equivalent examination with mathematics, physics and English. तो आपके लिए दोस्तों ट्वेल्थ पास होना जरूरी है। उसके बाद में आपके पास है मैथमेटिक्स, फिजिक्स और इंग्लिश विद 50% मार्क्स से आपको पास होना जरूरी है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों इस भर्ती के कुछ खास खास जो पॉइंट्स हैं वो, वो मैं आपको बता देना चाहता हूँ। अभी हम चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। यहाँ पर मैं स्क्रॉल करके इस तरह से इधर को ले आता हूँ। उसके बाद में आप देख सकते हैं ये वेरिफिकेशन ऑफ एलिजिबिलिटी है। उसके बाद में हायर एजुकेशन है। यहाँ पर आपकी छुट्टी के बारे में, फैसिलिटीज़ के बारे में दिया गया है कि आपके लिए राशन मिलेगा, क्लोथिंग मिलेगी, मेडिकल फैसिलिटीज़, एकोमोडेशन, सीएचडी और आपके लिए 90 दिन की छुट्टी मिलेगी, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आपके लिए काफ़ी सारे जो यहाँ पर बेनिफिट्स हैं वो दिए गए हैं, इनको आप पढ़ लीजिएगा। मैं इस, इस नोटिस की ये जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है इसका जो लिंक है वो मैं अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके पढ़ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर आपकी जो सर्विस होगी वो इनिशियली सर्विस आपकी 20 साल की होगी। उसके बाद में अगर आप अच्छी सर्विस करते हैं तो वो एक्सटेंशन कर दी जाती है सत्तावन साल तक। मतलब आप एयरफोर्स में 20 साल तक तो सर्विस कर ही सकते हैं। उसके बाद में अगर आप करना चाहते हैं तो आप सत्तावन साल तक अपनी सर्विस को बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अभी हम बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पे आपके सिलेक्शन प्रोसीजर के लिए, यहाँ पे आपका फिजिकल फिटनेस टेस्ट के लिए सीक्वेंस ऑफ एग्जामिनेशन, तो फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा पीएफटी आपकी, आपका 1.6 किलोमीटर रन होगा 6 मिनट 30 सेकंड जिसके लिए आपको दिए जाएंगे, ठीक है। तो 1.6 किलोमीटर का रनिंग यहाँ पर आपको 6 मिनट 30 सेकंड में करनी है। उसके बाद में दोस्तों candidate shall help also to complete 10 pushup, आपके लिए 10 पुशअप लगानी है, 10 सिटअप्स लगानी है, 20 स्क्वाट्स लगानी है, विद इन टाइम फ्रेम होगा आपके लिए इसके लिए। फिर आपका रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद में आपका मेरिट होगी, उसके बाद में आपका मेडिकल होगा, ठीक है। यहाँ पर आपके marking pattern of written test होगा, 1 mark for every correct answer, nil मतलब 0 मार्क फॉर अटेम्प्ट क्वेश्चन और 0.25 mark shall be deducted from each wrong answer. तो आपके यहाँ पर माइनस मार्किंग भी होगी, इसलिए यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि आपके लिए यहाँ पर कभी गलत आंसर पर टिक नहीं लगाना है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों हम बात कर लेते हैं, अब ये जो भर्ती मैंने आपको बताई थी कि 23 सितंबर से 4 अक्टूबर, तो 23 सितंबर से दोस्तों 26 सितंबर तक जो आपकी भर्ती होगी उसमें दोस्तों all the districts of Orissa, ठीक है, यहाँ पर तेईस, तेईस सितंबर से 4 अक्टूबर तक जो भर्ती है वो सेम भर्ती होगी। आपके लिए क्या होगा दोस्तों, 125 कैंडिडेट्स ईच डे, मतलब केवल एक दिन में 125 कैंडिडेट्स ही बुलाए जाएंगे। तो इस तरह से, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर कोविड नाइन्टीन के लिए आपको यहाँ पर दिया हुआ भी है, in view of COVID nineteen restriction and consequent testing constraints, limited candidates will be tested. In case over subscription, shortlisted candidates based on merit. तो आपको जो 10+2 की मेरिट होगी, परसेंटेज होगी, उसके आधार पर आपके लिए प्रोविजनल कॉल एडमिट कार्ड दिए जाएंगे। तो ये एडमिट कार्ड है वो सभी को नहीं दिए जाएंगे, अगर आपकी परसेंटेज अच्छी है तभी आपके लिए एडमिट कार्ड दिए जाएंगे। तो इसलिए दोस्तों एयरफोर्स जो है वो 125 कैंडिडेट्स पर डे बुलाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर 23 तारीख से 4 अक्टूबर तक आपकी जो है वो ग्रुप एक्स की एयरफोर्स में एयरमैन की भर्ती निकली हुई है। अगर आप चाहते हैं इस भर्ती में अप्लाई करना तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपके लिए जल्दी जल्दी एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ फिर से कि इस भर्ती, ये जो भर्ती है वो एयरमैन की है। उसके बाद में दोस्तों 23 सितंबर से 4 अक्टूबर तक आपकी भर्ती होनी है, ठीक है। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ 17 जनवरी 2000 से 30 दिसंबर 2000 है तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों आपके लिए 90 दिन की एक साल में छुट्टी मिलेगी, आपके लिए जॉब के साथ में सीएचडी, मेडिकल फैसिलिटीज़, उसके बाद में आपको रेलवे की फैसिलिटीज़ आपको फ्री में मिलेगी, ठीक है। आपके लिए एकोमोडेशन दिया जाएगा। तो बहुत ही अच्छी नौकरी है दोस्तों, आपको इसमें फॉर्म फिलअप करना चाहेंगे तो अगर आपको फॉर्म फिलअप कैसे करना है तो मैं आपके लिए एक वीडियो बना दूंगा, अगर आप कमेंट करेंगे तो। तो अगर आपको सीखना है कि हम इस भर्ती में फॉर्म फिलअप कैसे कर सकते हैं तो आप हमसे कमेंट करके ज़रूर बताएं, ठीक है। तो जिससे मैं क्या है एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं आपके लिए इस भर्ती के लिए फॉर्म कैसे फिलअप करने हैं पूरी जानकारी देने वाला हूं। और दोस्तों इंडियन एयरफोर्स में ही एक वैकेंसीज और निकली हैं जिसकी वीडियो आपके लिए कल मिलेगी, तो वो भी दोस्तों बहुत ही अच्छी जॉब है, उसके लिए भी मैं आपके लिए वीडियो कल लेकर आऊँगा, ठीक है। तो जैसे कि आप सभी को पता है दोस्तों कि मैं खुद डिफेंस में हूँ और मैं मेरे पास में ज़्यादा टाइम नहीं होता है कि मैं ज़्यादा वीडियो अपलोड कर पाऊँ, तो इसलिए दोस्तों आज बस एक ही वीडियो डालूंगा और कल आपके लिए एक वीडियो और मिलेगी। जो भी मैं इतना बता सकता हूँ कि वो भी दोस्तों एयरफोर्स से संबंधित वीडियो होगी, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें।